दोस्तों, आजकल हर कोई अच्छा दिखना चाहता है। आजकल की ही बात क्यों किया जाए, पुराने समय से ऐसा चला आ रहा है कि हम लोग अच्छे दिखने की कोशिश करते हैं और उसके लिए मार्केट के अंदर में बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स काम करते हैं, बहुत सारे काम नहीं करते हैं। आज के वीडियो में हम लोग एक ऐसे ही प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाले हैं जो एक तरह से एलोपैथिक medicine है और आपके फेस को ठीक करती है, यानी कि एक्ने की अगर समस्या है या फिर और भी बहुत सारी समस्याएं जैसे झाइयाँ हैं, डार्क सर्कल्स हैं या फेस पे आपके स्किन के ऊपर में दाग धब्बे हैं किसी भी तरह से, तो अगर आप उसे यूज़ करते हैं तो वो वो उन सभी समस्याओं को दूर करेगा। लेकिन ये सारी चीज़ें जो प्रोडक्ट की लीफलेट आती है ना, उसके अंदर में दी गई है। बाकी अगर मैं जो इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है इंटरनेट पे, उसमें ये जो medicine है वो केवल और केवल एक्ने को ठीक करने के लिए यूज़ होती है, एक्ने के दाग धब्बों को ठीक करने के लिए यूज़ होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं fine face cream के बारे में। आपने नाम ज़रूर सुना होगा क्योंकि ये एक ब्यूटी प्रोडक्ट की तरह से है, भले ही ये प्रिस्क्रिप्शन की medicine है, लेकिन एक तरह से ब्यूटी प्रोडक्ट के रूप में इसे लोग यूज़ करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम इस क्रीम के बारे में बात करेंगे डिटेल में कि ये क्या है, कैसे इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं और ये किस तरह से काम कर सकती है और क्या ये नॉर्मली दाग धब्बों को भी ठीक करेगी, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके इंग्रेडिएंट के बेस पर हम लोग बात करेंगे। कोई एक्सपीरियंस नहीं है मुझे इस medicine का कि मैंने इसे ना तो यूज़ किया है ना तो किसी पेशेंट ने इसको यूज़ किया है, मैंने उनसे बात करी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कुछ ना कुछ आपको रिस्पॉन्स ज़रूर मिलेगा, कुछ निष्कर्ष ज़रूर निकलेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं बात करूं fine face cream के बारे में, तो ये 20 ग्राम की क्रीम आती है और इसकी कीमत करीब करीब एक सौ साठ रुपये होती है। मतलब थोड़ी सी महंगी है, कोई दिक्कत नहीं है, ये सारी प्रोडक्ट वैसे भी महंगे आते हैं। इसके अंदर में दोस्तों तीन चीज़ें मिलाई गई हैं, बीटामेथासोन, क्लिंडामाइसिन और निकोटिनामाइड। बीटामेथासोन एक प्रकार का स्टेरॉइड होता है। नॉर्मली इस तरह की क्रीम में स्टेरॉइड दिया जाता है और ये एक्ने को ठीक करने के लिए यूज़ में आती है। तो इसमें बीटामेथासोन है जो कि स्टेरॉइड है। स्टेरॉइड का काम क्या होता है कि नॉर्मली जैसे आपको कहीं पे एक्ने हुआ है ना, तो उसमें इन्फ्लामेशन होता है, यानी उसमें आप देखो तो पस भर जाती है और भी बहुत सारी समस्या आती है, तो उस इन्फ्लामेशन को ठीक करने का काम करता है बीटामेथासोन या कोई भी स्टेरॉइड होगा, ठीक है, वो इसको ठीक करने का काम करेगा। यानी ऐसे सारे केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक कर देता है जो इन्फ्लामेशन काज करते हैं। इसके अलावा इसमें क्लिंडामाइसिन होता है। क्लिंडामाइसिन एक प्रकार का एंटीबायोटिक होता है जो कि मान लीजिए अगर आपको कहीं एक्ने हुआ है, दाग धब्बा हुआ है, घाव हुआ है, तो उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने से रोकता है। ये एक बैक्टीरिया स्टैटिक का काम करता है, यानी कि बैक्टीरिया की प्रोटीन सिंथेसिस को रोक करके उसकी ग्रोथ को रोक देता है एकदम से, ठीक है। तो एक एंटीबायोटिक की तरह ये काम करता है। तीसरी चीज़ इसमें निकोटिनामाइड। देखो, निकोटिनामाइड विटामिन बी का एक फॉर्म है, विटामिन बी है, और निकोटिनामाइड जो है वो आप समझिए कि आपके स्किन के ऊपर में जब ये लगता है ना, तो स्किन में ग्लो लेकर के आता है, स्किन को नरिश करता है, स्किन की सेल्स जो होती हैं उनको नरिशमेंट देता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये जो क्रीम है अगर इसे यूज़ किया जाए तो ये ना तो चेहरे पे इन्फ्लेमेशन होने देगी और ना एक्ने की समस्या होने देगी, ना बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने देगी। तो नॉर्मली अगर आप इसे एक्ने में यूज़ करते हैं, चेहरे पे एक्ने हुआ है, चेहरे चेहरे पे आपको ऐसे दाग धब्बे हैं जिसमें पस है, इन्फ्लेमेशन है, उसको ठीक करने का ये काम करती है पूरी तरह से, ये गारंटी के साथ कहा जा सकता है। अब अगर आप इसे प्रॉपरली यूज़ करते हो तो इसमें क्योंकि निकोटिनामाइड है, तो निकोटिनामाइड क्या करेगी कि आपकी स्किन पे ग्लो लाएगी, स्किन की जो डार्क सेल्स हैं उन सेल्स को निकाल के बाहर करेगी, यानी कि उन सेल्स को आपके चेहरे से हटा देगी, ठीक है। निकोटिनामाइड कोशिकाओं को नरिश करेगी, डेड सेल्स को भी बाहर करेगी, तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाएंगे। लेकिन ये तब आपको दिखाई पड़ेंगे जब आप प्रॉपर लंबे समय तक इसका यूज़ करेंगे। ऐसा है कि एक हफ्ते दो हफ्ते में इसका कोई फ़ायदा आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसमें जो इंग्रेडिएंट है उनके बेस पे मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आप अगर इसे कुछ ऐसा ब्यूटी वाला जो रिस्पॉन्स चाहते हैं, अगर आपको लेना है तो इसे आपको करीब करीब एक महीने तक यूज़ करना पड़ेगा, जिसके कुछ साइड इफेक्ट भी आपको देखने को मिल सकते हैं। नॉर्मली तो बहुत रेयर साइड इफेक्ट होते हैं इनके डेटा के अनुसार, लेकिन हाँ, आपको जहाँ पे आप यूज़ कर सकते करते हैं वहाँ पे आपको इरिटेशन हो सकती है, आपको थोड़ा सा रेडनेस महसूस हो सकती है, जो कि बहुत कम समय के लिए होता है, फिर अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपके अंदर लंबे समय तक बना रहता है, यानी आपकी स्किन थोड़ा सा एलर्जिक है, तो आप सेंसिटिव है यानी, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए और उसका इलाज करना चाहिए। तो जो मैं निष्कर्ष अगर निकालूँ यहाँ पे, तो ये जो क्रीम है वो कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है, आप इसे कहाँ कहाँ पे दे सकते हैं, तो मेरे हिसाब से आप इसे एक्ने में प्रॉपरली लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप एक्ने पे लगाओगे एक्ने ठीक हो जाएगा। इसके अलावा कंपनी जो का जो डेटा है, मतलब कंपनी की जो लीफलेट है, उनमें बताया गया है कि ये जो क्रीम है कहाँ कहाँ पर यूज़ होती है। तो ये क्रीम यूज़ होती है डार्क सर्कल में, चेहरे की झुर्रियों में, झाइयों में, सनबर्न की समस्या में, नॉर्मल दाग धब्बे में। तो जैसा कि मैंने बताया ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, सही बात है, लेकिन आपको इसे करीब करीब महीने भर यूज़ करना पड़ेगा। और क्योंकि इसमें विटामिन बी है, निकोटिनामाइड है, जो आपकी स्किन को नरिश करेगा, आपकी स्किन को अच्छा करेगा, ठीक है। लेकिन इतना लंबे समय तक यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, डॉक्टर के साथ में डिस्कस ज़रूर करें, उसके बाद ही इस तरह की कोई क्रीम आप यूज़ करें। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।